Well friends, very very good morning all of you. Welcome to Success Mantra by J Malik. जमीन खरीदार के लिए अगर हम जमीन खरीदने जाते हैं तो हमें खेवट, सालम खेवट होती है और एक होती है ज्वाइंट खेवट, संयुक्त खेवट। तो खेवट का जैसे पहले बताया जा चुका है, खेवट क्या होती है। खेवट एक परिवार की जो जमाबंदी बनती है उसमें एक नंबर दिया जाता है, तो वो खेवट कंबाइंड भी हो सकती है और एक इंडिविजुअल भी हो सकती है। तो अगर हम कृषि भूमि खरीदने जाते हैं तो हमें कौन सी खेवट बेटर रहेगी, ये आज का क्वेश्चन है। तो जमीन खरीदार के लिए खेवट सालम या खेवट संयुक्त में कौन सी बेहतर है ये बताएंगे, कौन सी अच्छी है, कौन सी हमें खरीदनी चाहिए। तो देखिए, एक होता है शब्द आता है शामलात दे। शामलात दे इसका मतलब क्या होता है कि ये गांव की भूमि है, गांव की भूमि, सांझली भूमि। इसमें क्या होता है, सरकार की भूमि समझिए, ये पंचायत को दी जाती है। इसमें चरागाह, खेल कूद और कोई छोटे मोटे गांव के लिए डिस्पेंसरी इत्यादि के लिए शामलात दे उसको कहते हैं ज्वाइंट भूमि, जो जिसका सरकार का जिस पर अधिकार होता है, मालिकाना हक सरकार का होता है, गांव की वो ऐसी भूमि होती है। तो अब जमीन खरीदा, खेवट सालम क्या होती है? देखिए, सालम खेवट, सालम का मतलब single person, single person ownership, ownership, एक आदमी का जमीन एक आदमी के नाम है तो सिंगल, और संयुक्त joint, joint multiple, joint ownership, ownership, जहां पर ज्वाइंट ओनर, तो ऐसी खेवट जिसमें एक व्यक्ति की ओनरशिप है, उस जमीन को लेने में कोई किसी किस्म की कोई दुविधा नहीं है। लेकिन जहां पर ज्वाइंट ओनरशिप है, खेवट ज्वाइंट है, पूरी फैमिली की है, तो वो बताएंगे कि वहां क्या दिक्कत आ सकती है। देखिए, ज्वाइंट ओनरशिप में क्या होता है, शेयर होता है, शेयर can be sold, और ये कानूनी मान्यता है कि उसका शेयर बेचा जा सकता है। एक व्यक्ति, मान लिया एक परिवार में दो भाई हैं तो एक व्यक्ति अपना शेयर बेच सकता है, तो और उस पर बैंक भी लोन देता है, किसान क्रेडिट कार्ड वगैरह जैसे बनते हैं। ये शेयर मॉर्टगेज होता है, एक डीड भरी जाती है और उसमें शेयर मॉर्टगेज हो जाता है, लेकिन उसमें कोई डिमार्केशन नहीं होता कि बाउंड्री नहीं होती। तो इसमें क्या दिक्कत आती है, विशेषकर जहां पर एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी है, पैतृक भूमि, पैतृक भूमि। पैतृक भूमि क्या होती है? ये वो भूमि होती है जिसमें को पार्सनर को पार्सनर राइट बनता है। राइट, इसका मतलब है by birth right, by birth right. परिवार में जो जिसका भी जन्म हुआ वो coparcener right by birth right, तो परिवार में जिस भी का जन्म हुआ वो उसका हिस्सेदार हो जाता है पैतृक भूमि में। तो पैतृक भूमि में कई बार तो यही पता नहीं चलता कि कितने ओनर हैं, हालाँकि अपना शेयर वो बेच सकते हैं। तो इसमें थोड़ी दिक्कत रहती है कि सबके साइन कराएँ, कोई माइनर है, कोई है, कोई कहीं है, तो इसमें दिक्कत आती है। अब देखिए, शेयर मॉर्गेज हो जाता है, शेयर बेचा भी जा सकता है, वो भूमि अगर आपको हो सकता थोड़ी सस्ती भी मिल जाए, लेकिन थोड़ी बहुत दिक्कतें आती हैं। जैसे ये एक टुकड़ा है और इसमें ज्वाइंट ओनरशिप है, तीन आदमी सपोज करो, ए, एक ये है, एक ये है, तो इसमें एक ए की भूमि है, बी की है, सी की है। सी ने ये जमीन, सी ने sold, sold to D, D को बेच दी और ए बी की कंसेंट नहीं ली गई, ना कोई डिमार्केशन है। ये तो सिर्फ इन्होंने इसलिए बांटी थी कि ये कि भाई आप अपनी खेती कर लें, एक अपने तरीके से बांट करके उसका डिवीजन करके और उसमें खेती शुरू कर दी, लेकिन उसका प्रॉपर डिवीजन नहीं हुआ। तो लेकिन सी अपन सी जो है अपना शेयर, शेयर बेच सकता है, इसलिए इसने डी को बेच दी। कल को कोई इधर देखिए हाईवे निकला या कोई बड़ा प्रोजेक्ट आया, ये हाईवे, हाईवे निकले या कोई प्रोजेक्ट है, प्रोजेक्ट कोई बड़ा है, इससे क्या हुआ, इस, इस भूमि की जो वैल्यू थी ये इसकी वैल्यू ज़्यादा बन गई और इसकी निस्बत। तो यहाँ पर क्या होगा कि बी और ए ऑब्जेक्शन करेंगे, क्योंकि ना तो इनकी कंसेंट ली, इसने अपना शेयर बेच दिया, तो ये चाहेंगे कि हमें रोड साइड में जमीन मिले जिसकी वैल्यू आज के दिन बहुत ज़्यादा है इन निस्बत इनके, तो यहाँ पर ये विवाद का कारण बन जाता है। तो ये क्योंकि अब ये चाहेंगे कि ऐसे ढंग से बांटी जाए कि हमारे ए बी सी को इस तरह तीनों को शेयर मिले, तीनों को बेनिफिट हाईवे का मिले, कोई प्रोजेक्ट है जहाँ पर कॉस्टली जमीन है उसका बेनिफिट मिले। तो इसका उपाय क्या है? अगर आपने कंबाइंड खेवट में अगर जमीन ली है तो उसमें देखिए क्या प्रिकॉशन लेनी चाहिए। तो प्रिकॉशन एक तो ये ले, अगर मान लिया सी आ हाफ बेचता तो हाफ, और तो इसमें सारी डायरेक्शन की डिमार्केशन हो, पूरी बेचे तो उसका सब कुछ नॉर्थ साउथ, ईस्ट, वेस्ट सारा डिमार्केशन हो और डिमार्केशन होने के साथ साथ बी और ए की कंसेंट ली जाए। इसीलिए आपने देखा होगा कि बैंक जब भी लोन देता है, सी को लोन सपोज सी अप्लाई करता लोन के लिए, तो ए और बी से भी वो मॉर्गेज डीड पर साइन कराएगा, क्योंकि उसको पता है कल को, क्योंकि ये फिक्स नहीं है इसकी, इस ये अपने आप इन्होंने बांटी है ज़मीन को, ये इसका, क्योंकि ये फाइनल डिवीजन नहीं है, क्योंकि कल को इनका मन चेंज हो गया ए बी का, के देखा के ऊपर हाईवे प्रोजेक्ट है, तो ये ज़मीन ये भी लेना चाहेंगे। और हाँ, ये जरूर है कि सी का जो शेयर है, सी ने जो बेचा है डी को, वो शेयर डी को मिलेगा, क्योंकि उसकी रजिस्ट्री होगी, सब कुछ हो गया, लेकिन ये डिमार्केशन नहीं है कहाँ मिलेगा। इसलिए ये बेटर है कि आप जब भी प्रायोरिटी किसको दें, सिंगल खेवट वाले को, सिंगल पर्सन ओनरशिप वाली सालम खेवट जिस सिंगल दें, या अगर ज्वाइंट खरीदें तो ज्वाइंट खेवट में क्या करें कि जितने भी हिस्सेदार हैं उनके सबके कंसेंट ली जाए और डिमार्केशन की जाए। तो आज का ये इतना ही था कि खरीदार को जब भी ज़मीन खरीदें तो प्रायोरिटी खेवट सालम सिंगल पर्सन ओनरशिप को दी जाए जिसकी सिंगल है। हाँ, अगर खेवट संयुक्त है, कंबाइंड खेवट है और वो ज़मीन आपको सस्ती मिल रही है, ठीक मिल रही है, तो शेयर मिल जाएगा, तो उसका डिमार्केशन करा लें और बाकी जितने भी शेयर होल्डर हैं उस ज़मीन में उनकी कंसेंट ली जाए। आज का बस ये इतना ही। Have a nice day, thank you.